Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मेरा वीडियो vinca के पॉलिनेशन पे है। आज मैं इसमें बात करूँगी कि vinca का पॉलिनेशन कैसे कराया जाता है और क्यों ज़रूरी होता है। किसी भी पौधे को अपना जीवन काल पूरा करने के लिए पॉलिनेशन की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। पॉलिनेशन की प्रक्रिया से ही पौधों में फूल बनते हैं, फल लगते हैं, सीड्स लगते हैं और इनके रंगों में भी बदलाव किया जा सकता है। तो अगर आपके पास एक से दो कलर के vinca हैं तो इन्हें आप और रंगों में भी बदल सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपके vinca के प्लांट में सीड्स नहीं बनते हैं, कम फूल आते हैं, तो आप पॉलिनेशन के द्वारा इन्हें भी प्राप्त कर सकते हैं। vinca को फ्रेंड्स सदाबहार के नाम से भी जानते हैं और बहुत जगह अलग-अलग नामों से इसे जाना जाता है। जिस तरह से आज मैं vinca पे पॉलिनेशन बताने जा रही हूँ, उसी तरह से आप सभी पौधों पर कर सकते हैं। तो इसके लिए आपके पास एक से दो कलर के vinca होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको कहीं से एक फूल मिल जाता है जो आपके पास सदाबहार से अलग हो। उस फूल को आप तोड़ लीजिए, तोड़कर उससे अलग कर देना है। वैसे तो मधुमक्खियों के द्वारा पॉलिनेशन बहुत आराम से हो जाता है। जहाँ मधुमक्खियाँ ज़्यादा आती हैं वहाँ पर आप देखते होंगे कि फूल ज़रूरत से ज़्यादा ही खिलते हैं। और फ्रेंड्स, उसका फ़ायदा एक और होता है। आपने कभी भी देखा होगा कि आपके गार्डन में अलग सा प्लांट दिख रहा होगा, कभी-कभी आप उसको उखाड़ कर फेंक देते हैं, लेकिन उसमें फूल आते हैं, फल आते हैं। तो कभी भी आपको कोई अलग सा प्लांट दिखे तो उन्हें उखाड़ कर मत फेंकिए, उनको बड़ा होने दीजिए, फिर उन्हें चेक करिए कि ये कौन सा प्लांट है। vinca के इस हिस्से में परागकण रहते हैं जो पॉलिनेशन में सहायता करते हैं। पॉलन एक पाउडर की तरह होता है जो येलो कलर का पदार्थ होता है, चिपचिपा सा पदार्थ होता है जो आपके हाथों में भी चिपक जाता है। तो फ्रेंड्स, जब भी इसे निकालें तो बहुत ही आराम से निकालें। कभी-कभी ऐसा होता है कि ये आपके हाथों में ही चिपक कर रह जाता है। इसको निकालने के लिए आप हल्के पतले नाखूनों का इस्तेमाल करें। उसके अलावा एक छोटी सी स्टिक से इसको धीरे से निकाल लें। मैंने तो इसे निकाल लिया है और ये देखिए छोटा सा परागकण मेरे हाथों में आ गया है। ये नाखून पर जो आपको दिख रहा है यही परागकण होता है जिससे पॉलिनेशन को कराया जाता है। फ्रेंड्स, ये चिपचिपा सा पदार्थ होता है, अगर आप इसे हल्का सा मसलेंगे तो ये पूरा ही मसल कर पाउडर की तरह बदल जाएगा। ये देखिए मेरी उंगली पर है, ये येलो कलर का ही होता है, मोस्टली सभी फ्लावर में होता है। इसी को आपको लेना है और अपने दूसरे कलर के फ्लावर में इसको ऐड कर देना है।
ये मैं
ये मैं स्टिक की सहायता से अपने वाइट कलर के vinca में ऐड कर दूंगी। इसको बहुत ही हल्के हाथों से करना है। ये देखिए धीरे से इसको मैंने इसके अंदर ही कर दिया है। इससे अगर मेरे प्लांट में सीड नहीं बनते हैं तो वो बनने लगेंगे। इसके अलावा मुझे vinca में दूसरा कलर भी मिल जाएगा।
फ्रेंड्स, पहले मेरे इस प्लांट में सीड्स नहीं बनते थे तो मैंने इसी तरह से पॉलिनेशन कराया। इसके बाद इसमें सीड्स बहुत ही अच्छी मात्रा में आने लगे हैं। जब ये मैच्योर हो जाएंगे तो इनको मैं ग्रो करूँगी। इनसे भी कभी-कभी ऐसा होता है कि अलग कलर का ही फ्लावर आपको प्लांट में देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, लगभग एक महीने के बाद आपको vinca के प्लांट पर अलग-अलग कलर के फ्लावर देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि मैंने वाइट और पिंक कलर का पॉलिनेशन कराया था तो इसमें से ये कलर मेरे प्लांट में आया है। तो ये कुछ वाइट और पिंक का कॉम्बिनेशन बनकर आया है। इस तरह से आप भी vinca के प्लांट में पॉलिनेशन कराकर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर ले सकते हैं और अलग-अलग कलर के फूल भी तैयार कर सकते हैं। इनमें ही सीड्स बन जाते हैं, उनको भी आप ग्रो कर दीजिए, उनसे भी पौधे तैयार होंगे तो वो अलग कलर ही आपको देंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।